नमस्ते, उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर। आज मैं आप लोगों को Canara bank nikasi form आप कैसे भरेंगे उन्हीं के बारे में बताने वाला हूँ। आइए चलते हैं सीधे वीडियो पर। देखिए, Canara bank nikasi form कुछ इस प्रकार का होता है। यहाँ पर लिखा हुआ है Canara bank और नगद आहरण पर्ची यानी कि कैश विड्रॉ स्लिप आपको इंग्लिश में लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है यह प्रपत्र चेक नहीं है, यानी this form is not a cheque, यानी कि यह चेक नहीं है, इसको आपको पासबुक के साथ अटैच करके ही आप पैसे निकाल पाएंगे। तो अब हम चलिए आपको बताते हैं कि इसको भरना कैसे है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर डेट आपको मेंशन करना है, जो कि मैंने पहले ही लिख दिया हुआ है मोहर मार के, तो ये डेट आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है। फिर आप बाएं साइड में चलेंगे तो यहाँ से आपको आप क्या करना है, यहाँ पर आप फिर ऊपर थोड़ा सा चलेंगे तो यहाँ पर आपको शाखा लिखना है, यानी जिस शाखा से आप बैलेंस निकालने जा रहे हैं वो शाखा का नाम लिखेंगे। तो मैं फिलहाल झंझारपुर शाखा से बैलेंस निकालने जा रहा हूँ तो मैं झंझारपुर लिख दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि आपको पैसे कितने निकालना है वो आपको यहाँ लिखना है। या तो आप इंग्लिश में लिखेंगे या आप हिंदी में लिखेंगे। तो मैं फिलहाल दो हज़ार रुपये निकालने जा रहा हूँ तो यहाँ पर मैं दो हज़ार रुपये लिख दे रहा हूँ। दो हज़ार रुपये आप लिख देंगे और मात्र, ठीक है। और उसके बाद अब आपको यहाँ पर डिजिट में कितना रुपये आप निकालने जा रहे हैं वो भी यहाँ लिखेंगे। तो दो हज़ार रुपये मैं डिजिट में निकालने जा रहा हूँ तो यहाँ मैं दो हज़ार रुपये लिख दिया, ठीक है। अब थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर लिखना है, यानी कि जिस अकाउंट नंबर से आप पैसे निकालेंगे वो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है। वहाँ पर आपको सेम टू सेम लिख देना है, वो आप अकाउंट नंबर लिख देंगे। उसके बाद लिखा हुआ है यहाँ पर खाता धारक का हस्ताक्षर। अब यहाँ पर आपको सिग्नेचर करना है। जिस प्रकार का सिग्नेचर आपने अकाउंट में खुलवाते समय किया था सेम टू सेम सिग्नेचर आपको यहाँ पर करना है। अगर थोड़ा सा भी डिफरेंस होता है तो आपको फिर पैसे निकालने में प्रॉब्लम हो सकता है, तो इसलिए आप सेम टू सेम सिग्नेचर करेंगे। उसके बाद दिया हुआ है खाता धारक का नाम। आपके जो पासबुक यानी कि आप जिस भी अकाउंट से पैसे निकालने जा रहे हैं या आपका जो नाम है वो आप नाम यहाँ पर लिख डालेंगे, यहाँ पर लिख डालेंगे। उसके बाद क्या करना है, अब आपको देखिए नीचे जो जो भी लिखा हुआ है उसको आपको कुछ नहीं करना है, ये सब कुछ भी नहीं भरना है, आपको छोड़ देना है ऐसे ही, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है कार्यालय के प्रयोग के लिए फॉर ऑफिस यूज, यानी कि ये आपको नहीं भरना है, ये वहाँ के स्टाफ लोग भरेंगे, आपको इससे कोई लेना देना नहीं है। उसके बाद क्या करेंगे, इस फॉर्म को आप पासबुक में अटैच करेंगे और जो भी पैसे आपने मेंशन किया है उतने पैसे निकालने के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। तो आशा करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।